नमस्कार दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आखिर कमल को ही भारत का राष्टी पुस्प क्यों बनाया गया है कमल बेहत सुंदर पुल है कमल एक लोता ऐसा पुस्प है जो कीचड में खिलता है कमल का फुल सुधता सुंदर्ता एस्वर्य कृपा समरिथी ग्यान आधी का प्रतीख है इसके अंगीनत महत्त और लोग पुरियता के कारण कमल का फुल भारत का राष्टी पुल कहलाता है कमल के फुल को इंडियन लोटस या सिक्रेड लोटस के नाम से भी जाना जाता है और राडिक कथाओं के अनुसार कमल का फुल देश के मुल्यों को दर्साते हैं कमल को प्रकृती की एक उलेखनी और अध्भूत रचना माना जाता है कमल के पत्ते गोल और चमकदार होते है कमल कुस्प कीचड में खिलता है कमल केवल ज्यादा तर दो रंगों में पाया जाता है सफेद और गुलाबी इसके अलावा लाल और नीले रंग का कमल भी प्रकृती के गोद में खिलता है कमल, तलाब, उखर और जलासा में खिलता है कमल का आधा भाग तलाब के जल के अंदर होता है और आधा भाग जल के बाहर रहता है कीचड में खिलने के बावजूद भी यह बेहत खुबसूरत होता है और लोगों को अपनी और आकरसित कर लेता है